नमस्कार दोस्तों, मैं राज नरवरे आपके अपने YouTube channel R K coaching classes में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज हम लोग group 5 का जो pharmacist का पेपर हुआ था group 5 के अंतर्गत, वो देखने वाले हैं। प्रीवियस ईयर का ये पेपर है, जिसमें हमने आपका जो जनरल स्टडी का पेपर था वो पहले ही अपलोड कर चुके हैं। अगर आपने नहीं देखा है तो आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ से आप जो है 16 तारीख का जो है पेपर आप देख सकते हैं। ठीक है, थर्ड नंबर का जो पेपर है वो आप लोग वहाँ से देख सकते हैं। ये हमारा जो है आपकी फील्ड से रिलेटेड है, pharmacist के लिए है। तो ये pharmacist का पेपर तो ज़रूर है, लेकिन आ, मेरे दोस्त आप अगर चाहे staff nurse के लिए तैयारी कर रहे हो या Lab technician के लिए, देखो क्वेश्चन जो है सेम ही आते हैं, बस थोड़ा सा चेंज आएगा। इसलिए आपको सभी कोई किसी भी एग्ज़ाम की आप तैयारी कर रहे हो, group 5 के अंतर्गत जितने भी एग्ज़ाम हैं उसके अंदर किसी भी एग्ज़ाम की आप तैयारी कर रहे हो तो आपके लिए ये पेपर। नमस्कार दोस्तों, मैं राज नरवरे आपके अपने YouTube channel R K coaching classes में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज हम लोग group 5 का जो है प्रीवियस ईयर का पेपर देखने वाले हैं। इसमें से जो pharmacist का जो आपकी फील्ड से रिलेटेड जो पेपर होगा वो हम लोग देखेंगे। इस pharmacist वाला जो जनरल स्टडी का पेपर था वो पहले ही अपलोड हो चुका है, तो आपने अगर अभी तक नहीं देखा है तो चैनल की प्लेलिस्ट में जाइए या इस वीडियो के लास्ट में भी आप उसे देख सकते हैं। ठीक है, इस वीडियो के लास्ट में मैं प्लेलिस्ट अटैच कर दूंगा, वहाँ से भी आप उन जनरल स्टडी का जो पेपर है वो देख सकते हैं। देखिए ये pharmacist का पेपर है, लेकिन आप group 5 के अंतर्गत जितने भी एग्ज़ाम कंडक्ट करवाए जाते हैं उसमें से किसी भी एग्ज़ाम के लिए आप अगर तैयारी कर रहे हो तो इस पेपर को ज़रूर देखिएगा, क्योंकि pharmacist का है इसका मतलब ये नहीं कि ये सिर्फ pharmacist के लिए ही इम्पोर्टेंट होगा। बायोलॉजी के क्वेश्चन सेम होते हैं तो सभी के एग्ज़ाम में पूछे जा सकते हैं। और इधर इस बार pharmacist के एग्ज़ाम में पूछा है तो हो सकता है Lab technician के एग्ज़ाम में पूछा जा सके। रिपीटेड होते रहते हैं क्वेश्चन, और पीबी जो है Vyapam जो है हमेशा क्वेश्चन को रिपीट करता है। तो प्लीज़ आप वीडियो को ज़रूर देखिएगा, चाहे आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो। ठीक है, पहला क्वेश्चन है कि जो पौधा अग्नाशय के द्वारा स्रावित इंसुलिन के प्रत्यक्ष उद्दीपन के कारण हाइपोग्लिसेमिक प्रभाव प्रदर्शित करता है वह खालिस्तान है। क्या है? स्ट्रेकॉन स्ट्रेकनॉस, नक्सवामिका, गिनको बिलोबा, जिमनेमा सिल्वेस्टर या लाइसिनिया इनर्मिस। क्या होगा? चार ऑप्शन आपके पास है, कौन सा ऑप्शन राइट होगा? तो इसमें जो है सेकंड थर्ड ऑप्शन जो है वो आपका राइट हो जाएगा, जिमनेमा सिल्वेस्टर। ठीक है, तो इस तरीके से हमें सभी क्वेश्चंस करने हैं। निम्न में से क्या कोशिका झिल्ली में सर्वाधिक तेजी से फैलता है? Which of the following diffuse most repeat repeatedly across the cell membrane? Carbon dioxide, CO2, glucose, urea या अमीनो एसिड। तो इसमें आपका CO2 carbon dioxide जो है, कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। कार्बन डाइऑक्साइड कोशिका झिल्ली में सर्वाधिक तेजी से फैलता है, ठीक है। थर्ड क्वेश्चन है कि किस औषधि को एक विशिष्ट दाब पर गर्म करके उद्धृत करने की प्रक्रिया कहलाती है? When a drug is extract by heating at a particular pressure the process is called अंतःस्रवण, साधारण मंसरण या द्रव संमर्दन, आश्व या पाचन। कौन सी वो क्रिया है? तो वो है पाचन या डाइजेशन क्रिया। कि कौन सी क्रिया होती है? पाचन की प्रक्रिया होती है, ठीक है। आपको जो सुटेबल लगे, आपको इंग्लिश सुटेबल लगे आप इंग्लिश में देखिए, हिंदी सुटेबल लगे हिंदी में देखिए, दोनों लैंग्वेज में यहाँ पर क्वेश्चन दिया हुआ है। कौन सा अंग एंट्रोपिन की क्रिया के प्रति अति संवेदनशील होता है? जठर ग्रंथि, लार ग्रंथि, मूत्राशय या हृदय। कौन सा अंग है जो एंट्रोपिन की क्रिया के प्रति संवेदनशील होता है? तो वो होता है लार ग्रंथि या सलाइवरी ग्लैंड हम जिसे कहते हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन जो है Vyapam के द्वारा कैंसिल कर दिया गया था, तो ये क्वेश्चन हम लोग नहीं देखेंगे। छठवां क्वेश्चन है कि अनुसूचित अनुसूची एच की औषधि खालिस्तान को संदर्भित होती है, केवल पंजीकृत चिकित्सक के पर्चे पर ही खुदरा रूप से बिक्री करने, ओवर द काउंटर ड्रग बिना पर्चे के दी जाने वाली दवाएं, मानवीय उपयोग हेतु नहीं, एक पंजीकृत चिकित्सक के पर्चे के बिना खुदरा रूप से बिक्री करने वाली। अनुसूचित एच की औषधि खालिस्तान को संदर्भित करती है, क्या बताती है अनुसूचित एच की औषधि? तो ये बताती है कि केवल पंजीकृत चिकित्सक के पर्चे पर ही खुदरा रूप से बिक्री करने वाली। क्या होता है कि केवल पंजीकृत चिकित्सक के पर्चे पर ही खुदरा रूप से बिक्री करने वाली, ठीक है। बिना पंजीकृत चिकित्सक के पर्चे के ये दवाई नहीं मिल सकती, समझ गए। जो अनुसूची एच के अंतर्गत जो औषधि आती है वो बिना पर्चे के नहीं मिल सकती है। कुछ दवाइयाँ होती हैं, आपको पता होगा कि कुछ दवाइयाँ ऐसी होती हैं जिन्हें मेडिकल पर बिना पर्चे के नहीं दिया जाता है। सातवां क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा आइसोमर समावय मस्कैरिनिक अगोनिस्ट से अधिक शक्तिशाली होता है? Trans isomer, cis isomer, R isomer या एस आइसोमर? क्या हो जाएगा? फर्स्ट ऑप्शन जो है इसमें आपका राइट हो जाएगा, ट्रांस आइसोमर। क्या हो जाएगा? Trans isomer.
आठवां क्वेश्चन है कि प्लेटलेट्स की जीवन अवधि कितनी होती है। देखो ये किसी भी एग्जाम में पूछा जा सकता है ये क्वेश्चन कि प्लेटलेट्स की जीवन अवधि कितनी होती है। एक से दो दिन, सात से दस दिन, एक माह या पैंतालीस दिन। प्लेटलेट्स की जीवन अवधि होती है सात से दस दिन। सेकेंड ऑप्शन जो है आपका राइट हो जाएगा। और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, रिपीट हो सकता है ये क्वेश्चन के रिपीट होने के ज़्यादा चांसेस है, तो प्लीज़ ध्यान दीजिएगा इस पर, ठीक है। प्लेटलेट्स की जीवन अवधि। नौवां क्वेश्चन है कि चालन विधि के अनुसार पाउडर को छलनी के सेट से होकर निकाला जाता है जो खालिस्तान में विन्यासित होती है। रैंडम क्रम, आरोही क्रम, अवरोही क्रम या किसी भी स्थान, तो वो होगी अवरोही क्रम में। कौन से क्रम में? अवरोही, सॉरी अवरोही क्रम में। थर्ड वाला जो है ऑप्शन आपका इसमें राइट होगा। कौन सा ऑप्शन? थर्ड ऑप्शन जो है राइट होगा, अवरोही क्रम। दसवां क्वेश्चन ये भी Vyapam के द्वारा कैंसिल कर दिया गया था कि ये न्यू न्यूमोनिक फ्लेक, फेफड़े का फ्लेक की उद्भवन अवधि कितनी होती है? एक से तीन दिन जो है यहाँ पे बताई गई। ग्यारहवां क्वेश्चन है कि शब्द मानव गरीबी सूचकांक किस वर्ष में प्रतिपादित किया गया? उन्नीस सौ छियानवे, उन्नीस सौ संतानवे, उन्नीस सौ चौरानवे और या उन्नीस सौ पंचानवे। तो उन्नीस सौ संतानवे जो है इसमें आपका ऑप्शन राइट हो जाएगा। कौन सा? सेकंड ऑप्शन राइट हो जाएगा, उन्नीस सौ संतानवे। सी एन एस में मुख्य उत्तेजक तंत्रिका संचारक खालिस्तान होता है जी A B S, glutamate, glycine या डोपामिन। तो जो है इसमें सेकंड ऑप्शन जो है आपका राइट हो जाएगा। पोटेशियम आर्सेनाइट विलयन का उपयोग खालिस्तान के उपचार में किया जाता है। हृदय संबंधी रोग, हार्मोन संबंधी रोग, ल्यूकेमिया या एंड्री ड्यूरेटिक एजेंट या मूत्र स्राव को कम करने वाला एजेंट। तो इसमें कौन सा हो जाएगा? ल्यूकोमिया। थर्ड ऑप्शन जो है आपका राइट हो जाएगा, ल्यूकोमिया। ठीक है, फिर फोर्टीन्थ नंबर, चौदह नंबर का क्वेश्चन क्या लिखा हुआ है कि सेकोलागेनिन खालिस्तान के संश्लेषण के महत्वपूर्ण अग्रगामी गामियों में से एक है। स्कोपालामिन या एवं कैफीन, कुनैन एवं विंक्रिस्टिन, एफेड्रिन एवं हायोसिन या मार्फिन एवं बर्बरिन। क्या हो सकता है इसमें ऑप्शन? इसमें हो जाएगा ऑप्शन आपका कुनैन वाला सेकंड ऑप्शन जो है वो राइट हो जाएगा, कुनैन एवं विंक्रिस्टिन। ठीक है, पंद्रहवा क्वेश्चन है कि नियासिन इंजेक्शन खालिस्तान अभिक्रिया द्वारा तैयार किया जाता है। नियासिन की भारी जल से, नियासिन को सल्फ्यूरिक अम्ल से, नियासिन को सोडियम हाइड्रोक्साइड से, नियासिन को हाइड्रोक्लोरिक अम्ल से। किसके द्वारा? नियासिन को सोडियम हाइड्रोक्साइड से, नियासिन को सोडियम हाइड्रोक्साइड से। थर्ड ऑप्शन जो इसमें आपका राइट हो जाएगा। ठीक है, सोलह नंबर का क्वेश्चन है कि निम्न में से किस हाइड्रोकार्बन में दो द्विआबंध तथा एक रिंग तेल में पाया जाता है? पाइनिन, लिमोनिन, बोर्नियोल या मेर्सिन। क्या हो जाएगा? लिमोनिन। लिमोनिन हम इसे कहेंगे। सेकंड ऑप्शन जो है आपका राइट हो जाएगा। सत्रह क्वेश्चन है कि भंडारित रक्त का इस्तेमाल खालिस्तान तक किया जा सकता है। भंडारित रक्त का इस्तेमाल खालिस्तान तक किया जा सकता है तीन सप्ताह, छः सप्ताह, तीन माह या छः माह। तो तीन सप्ताह जो है इसमें आपका राइट हो जाएगा, तीन सप्ताह। ठीक है। अठारहवां क्वेश्चन है कि डिप्थीरिया एंटीटॉक्सिन खालिस्तान से तैयार की जाती है। सुअर की सीरम, घोड़े की सीरम, मनुष्य की सीरम या उपयुक्त में से कोई नहीं। डिप्थीरिया एंटीटॉक्सिन खालिस्तान से तैयार की जाती है घोड़े की सीरम से। किससे की जाती है? हॉर्स की सीरम से जो है तैयार की जाती है। ठीक है, तो इसमें आपका जो है सेकेंड ऑप्शन जो है आपका राइट हो जाएगा। उन्नीस नंबर का क्वेश्चन है कि फिनलैंड में किए जाने वाले एक अध्ययन में हिमाटिनिक्स के नियमित उपयोग के औचित्य पर संदेह व्यक्त किया गया, क्योंकि जिन पुरुषों में फेरेटिन का उच्च स्तर होता है उनमें खालिस्तान की अधिक संभावना होती है। किसकी अधिक संभावना होती है? फेफड़े का कैंसर, हार्ट अटैक, डायबिटीज या पित्ताशय में पथरी, किसकी अधिक संभावना होगी? तो ये हो जाएगा आपका second option right, heart attack की अधिक संभावना होती है। ठीक है, पुरुषों में फेरेटिन का उच्च स्तर होता है तो उसमें हार्ट अटैक की अधिक संभावना होती है। टेरोकार्पस मार्सुपियम में उपस्थित फ्लोबफिन का नाम खालिस्तान है। किनाइन, किनोटैनिक एसिड, के पायरोकैटेसिन या ल्यूकोसाइनाइडीन। क्या हो जाएगा? किनाइन। फर्स्ट ऑप्शन ही इसमें आपका राइट हो जाएगा, किनाइन। ठीक है, 21 नंबर का क्वेश्चन है कि निम्न में से किस विषाक्तता के कारण पुतली विस्फार माइड्रियासिस हो सकता है? निकोटीन, फेनिटाइन, अर्गेनोफॉस्फेट या डाटूरा। किसके कारण हो सकता है? डाटूरा के कारण। डाटूरा या धतूरा हम इसे कहेंगे, डाटूरा। ठीक है, तो निम्न में से किसकी विषाक्तता के कारण पुतली विस्फार हो सकता है? डाटूरा के कारण। 22, क्वाशियोरकोर की पहचान करने वाला प्रथम व्यक्ति कौन था? क्वाशियोरकर की पहचान करने वाला प्रथम व्यक्ति doctor Adam Maxwell, doctor Gerald kwashiorkor, doctor Cicely Williams या डॉक्टर विलियम वेंट्रासिप। क्या हो जाएगा? डॉक्टर सिसली विलियम। क्या नाम है उनका? डॉक्टर सिसली विलियम, जिसने क्वाशियोरकर की सबसे पहले पहचान की थी।
ट्वेंटी थ्री नंबर का क्वेश्चन है कि इनमें से क्या स्टेरॉइड के लिए अनु आनुभविक रंग अभिक्रिया नहीं है? सेल्कोस्की, लिबरमैन बर्चर्ड, रोजेनहाइम अभिक्रिया या बेनेडिक्ट परीक्षण। कौन सा ऑप्शन राइट हो जाएगा? बेनेडिक्ट परीक्षण, फोर्थ ऑप्शन जो है आपका राइट हो जाएगा। 24 मलेरिया के रोग को किस प्रकार का ज्वर यानी बुखार चढ़ता है? मलेरिया के रोगियों को किस प्रकार का ज्वर यानी बुखार चढ़ता है? अंतरायिक ज्वर, पुनरावर्ती ज्वर, निरंतर ज्वर या अल्प विसर्गी ज्वर या थोड़ी थोड़ी देर से में घटने बढ़ने वाला ज्वर। तो ये होता है आंतरायिकीय ज्वर। कौन सा होता है? आंतरायिकीय रायिक ज्वर। निम्न में से किसका उपयोग पीएच के कार्य कार्यकीय नियंत्रण के लिए किया जाता है? आयरन थर्ड, फिटकरी, हाइड्रोजन पेरोक्साइड, मैग्नीशियम ट्राइसिलिकेट ओरी ओरल सस्पेंशन। तो magnesium trisilicate oral suspension, fourth option ही आपका इसमें राइट हो जाएगा। हैजा के उपचार में डॉक्सीसाइक्लिन की वयस्कों के लिए कितनी खुराक होनी चाहिए? 350 एम जी, दो सौ पचास एम जी, तीन सौ एम जी या दो सौ एम जी। कितनी खुराक होनी चाहिए किसके लिए? वयस्कों के लिए। किसकी? डॉक्सीसाइक्लिन किसके लिए दी जाती है? हैजा के उपचार के लिए। ठीक है, ये कुछ भी क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है, सभी क्वेश्चन आपको याद रखने हैं। और इसमें जो है 300 सौ एम जी की होनी चाहिए, वयस्कों के लिए कितनी होनी चाहिए? 300 सौ एम जी की होनी चाहिए। प्रतिष्ठित प्रतिदिष्ट औषधि खालिस्तान का उदाहरण होता है। चिकित्सीय असंगति, रासायनिक असंगति, रासायनिक असंगति तथा भौतिक असंगति या भौतिक असंगति। तो इसमें हो जाएगा चिकित्सकीय असंगति। कौन सी असंगति? चिकित्सकीय असंगति। ठीक है, निम्न में से किस सूत्रीकरण को आरोफेरिंगल सूत्रीकरण माना जाता है? लिंक्टस, माउथवॉश, एलिक्सर या सिरप। किसे माना जाता है? माउथ वॉश। सेकंड ऑप्शन जो है आपका इसमें राइट हो जाएगा कि ऑरोफेरिंगल सूत्रीकरण किसे माना जाता है? माउथ वॉश। समझ गए। 29 नंबर का क्वेश्चन है कि यदि ज्वर के उपचार के लिए गुदा संपोषक का उपयोग किया जाता है तो यह औषधि वितरण के लिए किस प्रकार को निरूपित करता है? एंटरल और स्थानीय, आंतरेतर और स्थानीय, आंतरेतर और प्रणालीगत या एंटरल और प्रणालीगत। कौन सा ऑप्शन आपका इसमें राइट हो जाएगा? एंटरल और प्रणालीगत, एंटरल और प्रणालीगत। ठीक है, तीस नंबर का क्वेश्चन है कि निम्न में से किस सर्प में होमोटॉक्सिन वेनम विष पाया जाता है? रसेल वाइपर, करेत, रैट स्नेक या कोबरा। किसमें पाया जाता है? रसेल वाइपर। कौन सा? फर्स्ट ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। रसेल वाइपर में हेमोटॉक्सिन वेनम विष पाया जाता है। मिसोप्रोस्टॉल की क्या भूमिका होती है? N S A I D T द्वारा उत्प्रेरित छालों की रोकथाम में सहायक होती है, कब्ज का कारण हो सकता है, अम्ल के स्रावण को बाधित नहीं करता, गर्भवती महिलाओं में प्रसव को विलंबित करता है। तो इसमें आपका फर्स्ट ऑप्शन ही आपका राइट हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन? फर्स्ट ऑप्शन ही राइट हो जाएगा कि N S A I D द्वारा उत्प्रेरित छालों की रोकथाम में सहायक होता है। थर्टी टू नंबर का क्वेश्चन है, निम्न में से क्या प्लाज्मिनोजेन उत्प्रेरक है? डोनेपेजिल, ट्रेनेक्सामिक अम्ल, स्ट्रेप्टोकाइनेस या अमीनोकैप्रिक अम्ल। कौन सा ऑप्शन राइट हो जाएगा इसमें? आ, इसमें आपका थर्ड वाला जो है ऑप्शन राइट हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन है कि हाइड्रोक्सोकोबालामिन, क्या हाइड्रोक्सोकोबालामिन का उपयोग खालिस्तान के लिए विषनाशक के रूप में किया जाता है? साइनाइड या बाटुलेंता रोग या पारा या मादक द्रव्य ओपिएट्स। किसके लिए जो है हाइड्रोक्सोकोबालामिन का उपयोग किया जाता है? तो इसमें आपका फर्स्ट ऑप्शन जो है वो राइट होगा, साइनाइड के विष को खत्म करने के लिए, एंटीडोज के लिए किसका उपयोग किया जाता है? हाइड्रोक्सोकोबालामिन का उपयोग किया जाता है। ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। इस टाइप के क्वेश्चन जो है अक्सर रिपीट होते रहते हैं, तो ये आपको जरूर देखना है। जीरो पॉइंट फाइव सेवन वर्ग मीटर पृष्ठीय क्षेत्रफल के शरीर वाले बच्चे की खुराक की गणना करें जब वयस्क के लिए एक औषधि की खुराक 100 मिलीग्राम है। लगभग 33 मिलीग्राम, लगभग 16 मिलीग्राम, लगभग 24 मिलीग्राम या लगभग 40 मिलीग्राम। तो लगभग 33 मिलीग्राम जो है ये आपको चाहिए होती है। 33% आपको जो है वो चाहिए होती है। ठीक है, किसके लिए? एक बच्चे के लिए। 35 क्वेश्चन है कि औषधीय नामावली में तना ट्रिसिन का उपयोग खालिस्तान के लिए किया जाता है। Anti migraine agent, anti depressant अवसादरोधी, एट्रोपिन डेरी, डेरिवेटिव्स या एंटीबायोटिक्स किसके लिए यूज किया जाता है? तो इसमें आपका फोर्थ ऑप्शन राइट हो जाएगा, एंटीबायोटिक्स। ठीक है, थर्टी सिक्स क्वेश्चन है, निम्न में से किसका उपयोग श्वास प्रेरक श्वसन उत्तेजक के रूप में किया जाता है? पाँच से सात प्रतिशत ऑक्सीजन वाली कार्बन डाइऑक्साइड, पाँच से सात प्रतिशत ऑक्सीजन वाली नाइट्रोजन, पाँच से सात प्रतिशत ऑक्सीजन वाली हीलियम या पाँच से सात प्रतिशत ऑक्सीजन वाली कार्बन मोनोऑक्साइड किसके लिए उपयोग किया जाता है? तो पाँच से सात प्रतिशत ऑक्सीजन वाली कार्बन डाइऑक्साइड, कौन सा ऑप्शन है? फर्स्ट ऑप्शन जो है आपका राइट हो जाएगा कि श्वास प्रेरक या श्वसन उत्प्रेरक के रूप में यूज किया जाता है पाँच से सात प्रतिशत ऑक्सीजन वाली कार्बन डाइऑक्साइड का। देखिए हम थोड़ा स्पीड से चल रहे हैं तो हमें 75 क्वेश्चन यहाँ पर कवर करने हैं और कम से कम टाइम में कवर करने हैं, तो आपको एग्जाम में भी क्वेश्चन को स्पीड से पढ़ने की जो है हैबिट जो है डालनी होगी और इसी फास्ट स्पीड से हमें सॉल्व करना भी होगा। ठीक है, तो टाइम आपके पास कम रहेगा, बहुत कम टाइम में आपको हर एक क्वेश्चन को करना है। एक क्वेश्चन को ज़्यादा टाइम नहीं, आपको आधा मिनट एक, इसे तो वैसे तो जो थ्योरी वाला पार्ट है इसे तो बहुत कम टाइम देना पड़ता है। ठीक है, लिकोरिस इपेकाउआना तथा वासाका में समान औषधि प्रभाव होते हैं जो खालिस्तान के आ, समान होते हैं। श्वासनी विस्फारक या जिसे हम ब्रोंकोडायलेटर कहते हैं, कासरोधक या एंटीट्यूसिव कहते हैं, काफोत्सारक या एक्सपेक्टोरेंट कहते हैं, सारक या लैक्सेटिव जिसे हम कहते हैं। तो कौन सा ऑप्शन इसमें आपका राइट हो जाएगा? इसमें हो जाएगा थर्ड ऑप्शन आपका राइट, कफोत्सारक या एक्सपेक्टोरेंट जिसे हम कहते हैं। ठीक है, थर्टी एट, पपैन का अनुभार कितना होता है? अट्ठाईस हजार डाल्टन, तेईस हजार डाल्टन, इक्कीस हजार डाल्टन या छब्बीस हजार डाल्टन। कितना होता है? तेईस हजार डाल्टन। किसका? पपैन का अनुभार कितना? तेईस हजार डाल्टन। सेकेंड ऑप्शन जो है राइट हो जाएगा इसमें आपका। थर्टी नाइन, इनमें से क्या अवक्षेपक कीटनाश कीटाणुनाशी है? Which among this precipitation germicides? क्या होगा? Hydrogen peroxide, silver nitrate, sodium hypochlorite या हाइपोक्लोरस अम्ल। इनमें से कौन सा अवक्षेप कीटाणुनाशी के रूप में होगा? तो इसमें जो है वो हो सिल्वर नाइट्रेट। सिल्वर नाइट्रेट जो है आपका ऑप्शन राइट हो जाएगा। थ्रोम्बॉक्सेन ए टू मुख्य रूप से खालिस्तान के द्वारा अवमुक्त किया जाता है। टी लिम्फोसाइट्स, यकृत, मांसपेशी या प्लेटलेट्स, किसके द्वारा जो है थ्रोम्बॉक्सेन ए टू जो है अवमुक्त किया जाता है वो है प्लेटलेट्स। प्लेटलेट्स किसमें होता है? ब्लड में पाया जाता है आपके, तो इसके द्वारा ही थ्रोम्बॉक्सेन ए टू का अवमुक्तन किया जाता है। ठीक है, कोका, अफीम तथा भांग हेम्प किस अधिनियम के अंतर्गत आते हैं? कीटनाशक अधिनियम, विषाक्त अधिनियम, मादक और मनः प्रभावी पदार्थ अधिनियम या भ्रामक औषधि अधिनियम। तो इसमें आपका थर्ड ऑप्शन राइट हो जाएगा, मादक और मना प्रभावी पदार्थ अधिनियम। ठीक है, narcotic and psychotropic substance act. निम्न में से कौन सा प्रबलतम अम्ल है? एमाइड, एमाइड, सल्फोनामाइड या सल्फोनीमाइड? कौन सा है जो इनमें सबसे ज़्यादा प्रबल होता है या स्ट्रॉन्गेस्ट एसिड होता है? तो वो होता है सल्फोनीमाइड, सल्फोनीमाइड। ठीक है, दो कंफ्यूजन होगा आपको, सल्फोनामाइड या सल्फोनीमाइड। फोर्थ ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। सल्फोनीमाइड जो है वो सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट एसिड या प्रबलतम अम्ल जो होता है। इंजेक्शन सामान्य रूप से खालिस्तान के द्वारा विसंक्रामित या निर्जमित किए जाते हैं। शुष्क उष्मन विधि, अर्ध उष्मन विसंक्रामित या टिंडाइलेजेशन विधि या पाश्चराइजेशन विधि या पाश्चरीकरण विधि। किसके द्वारा इंजेक्शन को विसंक्रमित किया जाता है? तो ये होता है अर्ध उष्मन विसंक्रामित विधि। ठीक है, ये भी आपके लिए इम्पोर्टेंट होता है। विसंक्रमित करते हैं हम इंजेक्शन को तो किसके द्वारा करते हैं? अर्ध उष्मन विसंक्रामित विधि के द्वारा। मैं कुछ क्वेश्चन ऐसे बता रहा हूँ जो रिपीट होने के चांसेस बन सकते हैं, तो प्लीज़ इन पर फोकस कीजिएगा, ध्यान जरूर दीजिएगा। एयर टाइट डिब्बों का उपयोग खालिस्तान के लिए किया जाता है। तरल तैयार करने, कैप्सूल, इंजेक्टेबल प्रोडक्ट या इंजेक्शन दिए जाने वाले उत्पाद या टैबलेट। एयर टाइट डिब्बों का उपयोग किया जाता है इंजेक्टेबल प्रोडक्ट या इंजेक्शन दिए जाने वाले उत्पादों के लिए। ठीक है, बफर खालिस्तान का विलयन है। प्रबल अम्ल तथा इस, इसके संयुग्मी क्षारक, प्रबल क्षारक तथा इसके संयुग्मी अम्ल, प्रबल अम्ल तथा प्रबल क्षारक और दुर्बल अम्ल तथा इसके संयुग्मी क्षारक। तो किसके लिए होता है? दुर्बल अम्ल तथा इसके संयुग्मी क्षारक। फोर्थ ऑप्शन जो है राइट हो जाएगा। अगर आप pharmacist की तैयारी कर रहे हैं तो आपके एग्जाम में मोस्टली केमिस्ट्री से ज़्यादा क्वेश्चन बनने के चांसेस है, तो आप केमिस्ट्री पर बहुत ज़्यादा फोकस कीजिएगा। ठीक है, बचपन की सर्वाधिक सामान्य असाध्यता को खालिस्तान के रूप में जाना जाता है। Acute myeloblastic leukaemia, acute lymphoblastic leukaemia, chronic myelocytic leukaemia, chronic lymphocytic leukaemia. कौन सा ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा? एक्यूट लिम्फोसाइटिक या लिम्फोब्लास्टिक, लिम्फोसाइटिक नहीं, lymphoblastic leukaemia. Third second option जो है आपका इसमें राइट हो जाएगा। ठीक है, बचपन की सर्वाधिक सामान्य असाध्यता ये एक्यूट लिम्फोब्लास्टिक एन्यूमिया के रूप में जानी जाती है। डिजिटेलिस पत्तियों की वाणिज्यिक रूप से खालिस्तान में मिलावट की जाती है। लेवेंडर की पत्ती, टाडोरा की पत्ती या लंदन प्राइड पत्ती या कॉम्फ्रे पत्ती जिसे हम कहते हैं। तो कौन सा ऑप्शन इसमें राइट हो जाएगा? कॉम्फ्रे पत्ती, फोर्थ ऑप्शन ही इसमें राइट हो जाएगा। डिजिटेलिस पत्तियों की वाणिज्यिक रूप से कॉम्फ्रे पत्ती में मिलावट की जाती है। 48 वह ग्रंथिल ट्राइकोम जिसमें पौधे के सक्रिय फाइटोकॉन्स्टिट्यूएंट्स होते हैं खालिस्तान है बेलाडोना, भांग, डाटुरा या अर्गोट। क्या हो जाएगा? भांग जो है इसमें आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा। 49 एडीएच की क्रियाविधि खालिस्तान में होती है। समीपस्थ नलिकाओं, हेनले के आरोही पास, हेनले के अवरोही पास या संग्राही वाहिनी। किस में होती है? संग्राही वाहिनी। एडीएच की क्रियाविधि होती है संग्राही वाहिनी में होती है। 15 नंबर का क्वेश्चन है, मोशन सिकनेस के प्रबंधन में वरीय एंटी मस्केरेनिक एजेंट हैं एट्रोपिन मेथोनाइट्रेट, इसको स्कोपोलामाइन या हेम्ट्रोपाइन मिथाइल ब्रोमाइड या आई प्रटो प्रट्रोपियम ब्रोमाइड। कौन सा ऑप्शन राइट हो जाएगा? स्कोपोलामाइन, सेकेंड ऑप्शन जो है इसमें आपका राइट हो जाएगा। 51 51 क्वेश्चन है कि वह तरल जो अपने क्वथनांक पर या उससे कम तापमान पर अपघटित होते हैं खालिस्तान के द्वारा शुद्धिकृत किए जाते हैं। कौन से तरल? वो तरल जिनका जो अपने क्वथनांक पर या उससे भी कम तापमान पर अपघटित होते हैं वो खालिस्तान के द्वारा शुद्धिकृत किए जाते हैं। आंशिक आसवन, फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन, घातक आसवन, डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन, वाष्प आसवन, स्टीम डिस्टिलेशन या कम दाब के तहत आसवन, डिस्टिलेशन अंडर रेड्यूस प्रेशर किसके द्वारा शुद्धिकृत किए जाते हैं? तो कम दाब के तहत आसवन डिस्टिलेशन अंडर रेड्यूस प्रेशर के द्वारा जो है शुद्ध किए जाते हैं। ठीक है, 52 52 क्वेश्चन है कि यदि आयोडाइड का विलयन में उपयोग एक्सपेक्टोरेंट्स कफोत्सारकों के रूप में किया जाता है तो यह सोडियम थायोसल्फेट के द्वारा सुरक्षित होता है जो कि खालिस्तान के रूप में कार्यरत करता है। ऑक्सीकरण, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, निष्क्रिय करने वाले न्यूट्रलाइजिंग एजेंट, अम्लक, एसिडिफायर्स या एंटीऑक्सीडेंट। क्या होता है का? एंटीऑक्सीडेंट। देखिए मेरे दोस्त, वीडियो को आप लोग लास्ट तक देखिएगा। वीडियो थोड़ा सा लंबा हो जाता है तो आप प्लीज़ अपने आप को मोटिवेट या एक्टिव रखिए, क्योंकि वीडियो लंबे होने से आप लोग थोड़ा वो कर लेते हैं कि बाद में देखेंगे। वीडियो को एक बार में ही ज़रूर देखिए ताकि आप लोग हर क्वेश्चन को समझ पाए, ठीक है। अब बार बार अगर आज देखेंगे फिर कल देखेंगे तो उसमें रूटीन जो है वो टूट जाता है और फिर आप उसे नहीं समझ पाओगे, अच्छे से नहीं समझ पाओगे। तो इसलिए एक बार एक घंटा निकालिए, करीबन तीस चालीस मिनट का वीडियो होगा तो एक ही बार में इसे देखने की कोशिश कीजिए, ठीक है। 53 नंबर का क्वेश्चन है कि बादामी रंग का विकसित होना और फिर हरे में परिवर्तित हो जाना ऐसा तब होता है जब नाइट्रिक अम्ल सीधे पाउडर में मिलाया जाता है या खालिस्तान की तैयारी के लिए इस्तेमाल किए जाने वाले प्रजाति की एलोरा अगरू के विलयन में मिलाया जाता है। केप अलो, कुराकाओ अलो या सिकोट्रिन अलो, अलोए, अलो नहीं, सिकोट्रिन अलोए या जंजीबर अलोए। क्या हो जाएगा इसमें? केप अलो। क्या हो जाएगा? केप अलो। फर्स्ट ऑप्शन इसमें आपका राइट हो जाएगा। 54 नंबर है कि जैविक और जैव प्रौद्योगिकी उत्पादों को खालिस्तान शामिल किया गया। अनुसूची ए, अनुसूची बी, अनुसूची एक्स, अनुसूची सी तथा सी वन किसमें शामिल किया गया? इसे शामिल किया गया अनुसूची सी और सी वन में। किसमें? अनुसूची सी और सी वन में। ये क्वेश्चन भी आपके लिए इम्पोर्टेंट है। ऑर्गेनोफॉस्फोरस विषाक्तता के लिए वरीय औषधि है नियोस्टिग्माइन, एट्रोपिन, फाइसोस्टिग्माइन या एसिटिल कोलाइन। कौन सा ऑप्शन आपका इसमें राइट हो जाएगा? इसमें आपका जो है फर्स्ट से सॉरी सेकेंड ऑप्शन जो है राइट हो जाएगा एट्रोपिन। कौन सा? एट्रोपिन जो है इसमें आपका राइट हो जाएगा। हड्डियों, टूटी हुई हड्डियों को अस्थायी रूप से सहारा प्रदान करने के लिए प्रयुक्त होने वाला प्लास्टर ऑफ पेरिस जो होता है वो क्या होता है? प्लास्टर ऑफ पेरिस क्या होता है? C A S O four one by two H two O. क्या होता है? C A S O four one by two H two O, calcium sulphate. निम्न में से कौन सा सूत्रीकरण नेत्र संबंधी क्रियान्वयन के लिए उपयुक्त नहीं? आइंटमेंट या मरहम, सस्पेंशन या निलंबन, लिनिमेंट या लेप या फिर विलयन। लिनिमेंट या लेप आपका इसमें ऑप्शन राइट होगा। थर्ड ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। वी डी आर एल का उपयोग खालिस्तान के निदान के लिए करते हैं। हेपेटाइटिस या सिफिलिस या टाइफाइड या हैजा। वी डी आर एल का उपयोग हम लोग करते हैं किसके? सिफिलिस के निदान के लिए, सिफिलिस के उपचार के लिए हम लोग किसका उपयोग करते हैं? वी डी आर एल का उपयोग करते हैं। ये क्वेश्चन भी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है, चाहे आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो। सी ओ सी गोलियां बच्चों को स्तनपान कराने वाली महिलाओं को नहीं दी जानी चाहिए क्योंकि यह बच्चों की वृद्धि को बाधित कर सकती है। यह स्रावित होने वाली दूध की गुणवत्ता तथा मात्रा को प्रभावित कर सकती है। इसके कारण बच्चों में स्ट्रोक या दौरे की समस्या हो सकती है। या फोर्थ ऑप्शन, इससे नसों में रक्त के थक्के जम सकते हैं। क्या ऑप्शन आपका राइट होगा? तो ये ऑप्शन सेकंड आपका जो है इसमें राइट हो जाएगा। सेकंड ऑप्शन क्या है कि यह स्रावित होने वाले दूध की गुणवत्ता तथा मात्राओं को प्रभावित कर सकती है, इसीलिए स्तनपान कराने वाली महिलाओं को सीओसी की कभी गोलियां नहीं देनी चाहिए। ठीक है, एलएसडी का पूर्ण रूप क्या है? Lysergic acid dimethylamide, lycinic acid diester, lysergic acid diester, lysergic acid di diethylamide. क्या हो जाएगा? Lysergic acid diethylamide. Fourth option जो इसमें आपका राइट हो जाएगा। भारतीय भेज भेषजी परिषद का गठन प्रत्येक खालिस्तान बाद होता है। चार वर्ष के, छः वर्ष के, पाँच वर्ष के या तीन वर्ष के, पाँच वर्ष के बाद भारतीय भेषजी परिषद या पीसीआई का जो है गठन हो जाता है। The constitution of pharmacy council of India PCI take place at every year. हर पाँच साल के बाद फार्मेसी काउंसिल इंडिया का जो है गठन होता है। ठीक है, और इसके साथ आपको पीसीआई का फुल फॉर्म भी याद रखना है। फुल फॉर्म क्या है पीसीआई का? फार्मेसी काउंसिल ऑफ इंडिया, जिसका हर पाँच साल के बाद गठन होता है। सिक्सटी थ्री, डायरेलेप्टोनोइड हल्दी का रासायनिक घटक है। यह घटक खालिस्तान के नाम से भी जाना जाता है। करक्यूमिन या करक्यूमिनाइड, डीएलआर टर्म, टर्मेरोन या डिमेथॉक्सी करक्यूमिन। तो इसमें हो जाएगा करक्यूमिनाइड जो है आपका ऑप्शन राइट हो जाएगा, सेकेंड वाला करक्यूमिनाइड। ठीक है, सिक्सटी फोर क्वेश्चन है कि रेबीज खालिस्तान के कारण होता है। Lyssa virus type three, Lyssa virus type four, Lyssa virus type two या लाइसा वायरस टाइप वन। किसके कारण होता है? Lyssa virus type one. Fourth option right हो जाएगा। कौन सा रोग? रेबीज का रोग। रेबीज का रोग किसके कारण होता है? Lyssa virus type one. Most and most important question. ऊन स्वेद या ऊर्ज स्वेद मुख्य रूप से खालिस्तान का बना होता है। फैटी एसिड के पोटेशियम लवण या स्टेरिक एसिड के पोटेशियम लवण, स्टेरिक एसिड के सोडियम लवण या फैटी एसिड के सोडियम लवण किसके द्वारा बना होता है? ऊन स्वेद या ऊर्ज स्वेद। तो ये बना होता है फैटी एसिड के पोटेशियम लवण। फोर्थ ऑप्शन जो है आपका, सॉरी फर्स्ट ऑप्शन जो है आपका राइट हो जाएगा, फैटी एसिड के पोटेशियम लवण के द्वारा बना होता है।
सिक्सटी सी, इस तरह के परीक्षण योजना तैयार किया जाना कि प्रतिभागी को न पता हो कि वह अध्ययन समूह से संबंधित है कि नियंत्रण समूह से, खालिस्तान कहलाता है। द्विअज्ञ परीक्षण डबल ब्लाइंड ट्रायल, एकल अज्ञ परीक्षण सिंगल ब्लाइंड ट्रायल, ट्रायल या तेरह अज्ञ परीक्षण ट्रिपल ब्लाइंड ट्रायल या नियंत्रित अज्ञ परीक्षण कंट्रोल ब्लाइंड ट्रायल। क्या हो सकता है इसमें ऑप्शन आपका आ, कौन सा ऑप्शन राइट हो जाएगा? इसमें जो है आपका एकल अज्ञ परीक्षण single blind trial second option जो है राइट हो जाएगा। सिक्सटी सेवन, जो एंटीबॉडी जीवाणु को भक्षाणुक्रिया के प्रति अति संवेदनशील बनाते हैं खालिस्तान कहलाते हैं। एल्ग्यूटिनस या समूहिका, प्रेसिपिटिन, ऑक्सोनिन्स या बैक्टीरियोलाइसिन। क्या कहलाएंगे? ये कहलाएंगे ऑप्स, ऑप्सोनिन्स, ऑप्सोनिन्स या थर्ड ऑप्शन जो है इसमें आपका राइट होगा। एनजीओ एंजियोटेंसिनोजेन खालिस्तान के द्वारा उत्पादित किया जाता है। किडनी, वृक्क, लीवर, यकृत, मांसपेशी या स्प्लीन, प्लीहा। तो इसमें आपका ऑप्शन राइट हो जाएगा लीवर, यकृत के द्वारा। पीतपिंड खालिस्तान के द्वारा अनुरक्षित किया जाता है। एफएसएच, एस्ट्रोजन, एचसीजी या ऑक्सीटोसिन। तो एचसीजी जो है इसमें आपका राइट हो जाएगा, एचसीजी थर्ड ऑप्शन। खालिस्तान के उपचार में उल्टी नहीं करानी चाहिए। वारफेरिन, वारफेरिन पॉइजनिंग विषाक्तता, संक्षारकों से होने वाली विषाक्तता, एट्रोपिन विषाक्तता या पैरासीटामोल विषाक्तता। तो ये है आपका संक्षारण पॉइजनिंग विथ कोरेजिव, संक्षारण से होने वाली विषाक्तता के उपचार में उल्टी नहीं करानी चाहिए। 71 भारत में ट्रकोमा रोहो रोहे नियंत्रण कार्यक्रम किस वर्ष आरंभ किया गया था? 1973, 1968, 1954, 1963, 1963। कब? 1963। ठीक है, फोर्थ ऑप्शन जो है इसमें आपका राइट हो जाएगा। साल ब्यू, ब्यूटामॉल का मुख्य दुष्प्रभाव खालिस्तान होता है। ब्रॉडिकार्डिया और हार्ट ब्लॉक, मतली तथा उल्टी, डायरिया तथा हाइपोटेंशन, घबराहट तथा मांसपेशियों का स्पंदन। कौन सा लक्षण है साल ब्यूटामाल का? साल ब्यूटामाल का मुख्य दुष्प्रभाव क्या होगा? ये होगा घबराहट होगी और इसके साथ साथ मांसपेशियों का स्पंदन होगा, ठीक है। 73 क्वेश्चन है, तुलसी खालिस्तान परिवार से संबंधित है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और अधिकतर एग्जाम में पूछा जाता है। लेबिएटी, लारेसी, लिलीएसी या लोगेनिस किससे संबंधित है? तुलसी, तुलसी है लेबी एटी परिवार से संबंधित है। किससे संबंधित है? लेबिएटी। फर्स्ट ऑप्शन जो है इसमें आपका राइट हो जाएगा। तुलसी का परिवार कौन सा है? लेबिएटी परिवार। सेवेंटी फोर क्वेश्चन है कि स्तन ग्रंथियों में खालिस्तान के कारण दूध का स्रावण होता है, एस्ट्रोजन, प्रोजेस्टेरॉन, प्रोलैक्टिन या ऑक्सीटोसिन। किसके कारण होता है? प्रोलैक्टिन के कारण होता है। किसके कारण होता है? प्रोलैक्टिन के कारण होता है। स्तन ग्रंथियों में खालिस्तान के कारण दूध स्रावण होता है प्रोलैक्टिन। और किसमें पाया जाता है प्रोलैक्टिन? किसमें पाया जाता है? ये पाया जाता है महिलाओं में, ठीक है। क्वेश्चन को घुमा सकता है, आपको पता है कि स्तनपान जो है महिलाएं कराती है, लेकिन क्वेश्चन को घुमाया जा सकता है, इसलिए आपको याद रखना है। डिजिटेलिस के विषय में व्यापक अध्ययन किस वैज्ञानिक के द्वारा किया गया? किसके द्वारा किया गया? A W Elsher, Stas Otto, William Withering, Johann Schmidt. किसके द्वारा? विलियम विदरिंग जो है इसमें आपका ऑप्शन राइट हो जाएगा, थर्ड ऑप्शन जो है इसमें राइट हो जाएगा आपका, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे जो है 75 क्वेश्चन जो है आपके कंप्लीट होते हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। I hope कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो आपने अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया मेरे दोस्त, तो आप पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इसी तरीके से हम सारे पेपर भी हमने यहाँ पर कवर किए। इसके साथ ही आपका जो syllabus है उसके अकॉर्डिंग classes जो हैं स्टार्ट हो चुकी हैं। हिंदी की classes हम पे अभी चल रही हैं, तो आपने अगर नहीं देखी है तो आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पर group 5 से रिलेटेड जो हिंदी की classes है वो चल रही है, वहाँ पर आप देख सकते हैं। और इसके पहले आप प्रीवियस ईयर के जितने भी paper हैं, इसी का जो जनरल स्टडी का paper है वो भी आप वहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों को शेयर कीजिए और अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और प्लीज़ कम से कम 10 अपने जो फ्रेंड हैं उनको शेयर ज़रूर कीजिएगा। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जल्द ही हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, जय भारत।